दोस्तों आज में एक ऐसा बुक लेके आया हूँ एक ऐसा टेक्नीक लेके आया हूँ जो अगर आप फॉलो करें आप अपने लाइफ में तो जो कुछ भी आप चाहें अपने लाइफ में पा सकते हैं जी हाँ दोस्तों एक ऐसा टेकनीक है जो बहुत सारे बिजनसमेन, बहुत सारे एस्टुडेंट और बहुत सारे इंपलोई यूज किये हैं और उनसे बहुत सारे चेंजेज अपने लाइफ में पाए हुए है दोस्तों इस बुक का नाम है The Silva Mind Control Method और इस बुक के लेकर है Joe Silva Joe Silva इस method को used किया है और उन्होंने बहुत सारे लोगों को इस method को यूज करने के लिए प्रेरित किया जिनको बहुत सारे फायदा मिला दोस्तों इसमें simple technique दिया गया है Simple method दिया गया है इस बुक का total मैं 6 method आपको बताने वाला हूँ जो बहुत है सिंपल है लेकिन अगर इसको आप अपने लाइफ में उतारते हैं इसको आप यूज़ करते हैं तो आप जो चाहे अपने लाइफ में पा सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे चीज़ें ऐसे लाइफ में होती हैं, कि छोटी-छोटी चीज़ें हम ignore कर देते हैं, अगर हम उसको follow करें, उसको हम use करें, proper use करें, तो आप जो चाहें, वो अपने लाइफ में आप पा सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, कि silva mind control method होता क्या है? दोस्तों, silva mind control method ये होता है, कि आप अपने life में अपने आपको control कर सकें, अपनी thinking की control कर सकें, अपनी सोच को control कर सकें और अपनी subconscious mind को एक proper guidance दे सकें, कि आपको क्या करना है, क्या सोचना है आपको, वो proper कर सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारे brains की different different waves होती है और अलग-अलग state में अलग-अलग उसकी waves होती है जब आप सो रहे होते हैं तो हमारे mind different kind of waves produce कर रहा होता है जब आप जगरे होते हैं तो different kind of waves produce होते हैं जब आप किसी चीज़ को लेके गहरी सोच में पड़े हैं तो आपका mind different kind of waves I mean wave release करता है दोस्तों अगर वो आपके mind को control करना आपको आ गया अगर ये silver mind control method आपको आ गया आपको अपने mind को control करना आ गया तो दोस्तों believe कीजिए आप जो भी चाहते हैं आप अपने life में वो पा सकते हैं तो आएए method पे आते हैं method number one meditate दोस्तों लेखक बताते हैं कि आपको silver mind control method का सबसे पहला जो method है वो meditation है अगर आपको meditation आता है अगर आपको अपने आपको control करना है अगर कुछ भी आप अपने life में पाना चाहते हैं एक साथ चलती रहते हैं और हमारा mind unnecessarily चीज़ों से उल्जा हुआ होता है उसको पता है नहीं रहता है कि actually वो कर क्या रहा है और कौन सा चीज़ों को वो सोच रहा है दोस्तों अपने दिमाग को सही direction देने के लिए सही सोच करने के लिए सही proper तरीके से use करने के लिए उसको सांथ करना जुरूरी है उसको उसके लिए आपको meditate करना पड़ेगा तो अगर आप use करना चाहते हैं अगर आप silver mind control method का use करना चाहते हैं तो पहला method ही है कि आपको रोज meditate करना पड़ेगा दोस्तों silver mind control method में meditation का एक तरीका बताय गया है और वो तरीका अगर आप follow करते हैं तो आप easily आप अपने आपको control कर पाएंगे आप अपने mind को control कर पाएंगे और उसको उस direction में divert कर सकते हैं जिधर आपको अपने mind को ले जाना है meditation करने के लिए आपको सांत अवस्ता में बैठ जाना है normal जैसे हम लोग meditation के अवस्ता में बैठते हैं वैसे आपको बैठना है आपके हाथ सीधा करना है सीधे बैठना है आपके रेड की हड़ी एक दम स्ट्रेट होनी चाहिए आपको अपने आँखे बंद करने हैं और आँखे बंद करके अपने आप अपने आँखों को उपर की तरफ देखना है आपके आँखे बंद रहेगा लेकिन आपकी vision उपर की तरफ 20 degrees में रहेंगी और फिर आपको count करना है 100 से लेके एक तक और आपको ये ध्यान देना है कि इन दोनों का जब भी आप count करें आपकी एक count से दूसरी count पे 2 सेकंड का gap होना चाहिए for example आपको 100 के बाद पहले 100 count करना है फिर 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 99 count करना है फिर आपको 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 98 count करना है फिर आपको 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 97 काउंट करना है ऐसे आपको काउंट करके एक तक आना है और ये आपको continuously 10 दिन करना है जब ऐसे आप करेंगे तो आपका दिमाग धीरे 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 सांथ होने लगेगा और फिर आप आपका दिमाग कंट्रोल कर पाएंगे जब आप 10 दिन ऐसे करेंगे तो आपको comfortable लगने लगेगा और जब भी आप ये काउंट कर लें तो फिर आप अपने आई ओपनिंग करने के लिए आपको 5 तक काउंट करना है और वो 5 तक काउंट में भी आप 2-2 सेकंड के gap दें जैसे 5, 4, 3, 2, 1 और फिर आप अपने eyes open करें और eyes open करने के बाद आप अपने आपको बोलें कि मैं पहले से बहतर फिल कर रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ और ये silver technique मुझे और भी बहतर कर रही है मैं अपने mind को control कर सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ वो मैं अपने life में पा सकता हूँ जब तक मैं नहीं चाहूँगा मेरा mind इधर उधर कहीं नहीं भढ़केगा दोस्तों believe कीजे जब ऐसा meditate आप करेंगे आप अपने आप में difference पाएंगे आप खुद feel करेंगे कि कितने चीज़ें change हो रही हैं और 10 दिन आपको 100 से लेके 1 तक काउंट करना है 10 दिन के बाद आप फिर 50 से लेके 1 तक काउंट किजिए next 5 days फिर 5 days आपको 25 से लेके 1 तक काउंट करना है फिर आपको 10 से लेके 1 तक काउंट करना है और फिर आप महिनी में 30 days बाद आपको ये पता चलेगा कि आप अपने mind को जब चाहें तब सांथ कर सकते हैं उसको meditate कर सकते हैं तो दोस्तों इन चीज़ों का खास ध्यान देना है कि जब भी आप meditate करें ये technique आप use करें इस technique की use करने से आपको 100% control अपने mind पे हो जाएगा और जब आप अपने mind पे control कर पाएंगे तो आप अपने mind को जैसे चाहें वैसे काम करा सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारा जो mind होता है वो पूरा power house होता है उसकी ताकत को आपको अंधाजा नहीं है और in fact हम human beings उसकी अंधाजा अभी तक नहीं लगा पाएं इसमें बहुत सारे researches अभी चल रही है कि हमारा mind कितना ताकतवर होता है आप इसको जैसे यूज करेंगे जैसे इसको आप अच्छा से यूज करेंगे उतन ही आपको ये benefit देने वाला है दोस्तों ये power house को अगर आप अच्छे से use करते हैं तो ये आपको benefit देता है लेकिन अगर इसको आपको अच्छे से use करना नहीं आता तो ये आपको बर्वाद भी कर देता है दोस्तों यही कारण है कि बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि वो अमीर होते जाते हैं लाइफ में बहुत सक्सेस होते हैं और बहुत लोग गरीब होते जाते हैं और दिन प्रते दिन और भी गरीब होते जाते हैं और वो पता नहीं उनके लाइफ में क्या होता है कि वो बहुत बत्तर रिस्तिते में आ जाते हैं दोस्तों सिर्फ यह की कारण होता है कि वो लोग अपने mind को proper तरीके से control नहीं कर पाते method number two mirror of the mind दोस्तों जब भी भी आप अपके life में problem हो आपको वो पल याद करना है कि जब आप किसी भी problem से उभर के बाहर आये थे उसको उस वक्त को आप use कीजे उस वक्त को आप याद कीजे सोचिए आपके life में अभी कोई problem है लेकिन पिछले वाले किसी problem को आपने solve किया था और उसा solve किया था तो जो आपके खुशी आपके दिमाग में आई थी जो वो पल को आप याद कीजे और ये ऐसा हमेशा करते रहिए जभी भी आपके life में कभी problem है जब उस problem को solve किये थे आप और आपके अंदर वो खुशी आए थी उस पल को आप याद कीजे और अपने आपको ये एहसास दिलाए कि मैं बहुत सारे ऐसे problems अपने life में मैं solve कर चुका हूँ और life में कोई भी problem मेरी आएगी उसको मैं easily solve कर सकता हूँ दोस्तों हमारा mind बहुत strong है बहुत powerful है अगर उसको हम proper रास्ता देते हैं उसको हम बोलते हैं उसको हम बताते हैं कि हमारे life में ये problem है believe किजिए दोस्तों वो solution हमें देगा उसको solve कर करेगा लेकिन इससे आपको हदास नहीं होना है अगर आपके life में कोई problem है तो आपको positive रहना है और positive रहने के लिए आपको हमेशा उन चीज़ों को याद करना है जो आप अपने life में problem solve किये थे जब आप ऐसा याद करेंगे तो आपको अपने आप में confidence आएगा आपको अपने mind का confidence आएगा और आपका mind आप उसको खुद बोलेगा कि मैं कोई भी problem solve कर सकता हूँ और कोई भी problem आपके life में हो आप उसको easily solve कर पाएंगे method number three three fingers technique दोस्तों लेकर बताते हैं कि हमारे life में एक बहुत simple technique है अगर इसको आप use करते हैं तो आप अपने life में बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हैं जो आप भोल जाते हैं लेकर बोलते हैं कि जब भी आप कुछ ऐसे चीज़ पढ़ रहे हैं या ऐसा चीज़ याद कर रहे हैं या कुछ ऐसा important चीज़ आपके life में हो रहा है जिसको आप हमेशा याद रखना चाहते हैं तो आप अपने अंगुठा और first और second finger को एक साथ रखें और अपने आपको बोलें कि जब भी भी मैं किसी चीज़ को याद करना चाहता हूं तो ये मैं तीन अंगलियों को जोड़ूँगा तो धिरे-धिरे आपको ये आदत बन जाएगी और जबी भी आप तीन अंगलियों को जोड़ेंगे और आपके life में जो भी चीज हो रहा होगा वो आपके दिमायक में ऐसे record हो जाएगा जो कभी भी आप भूल नहीं पाएंगे तो दोस्तों ऐसा आपको हमेशा याद दिलाना है कि दोस्तों ये एक दिन में होगा नहीं आपको practice करना पड़ेगा खोज सकता है आपको दो हपते लगे चार हपते लगे या महीने लगे बट आपको जैसे ये technique आपको धबल अब हो जाएगी और अपने आपको बोलिए कि ये मैं कभी नहीं भोलूँगा ये मैंने अपने अंगलियों को जोड के रखा है और वो आपके दिमाग में ऐसे record हो जाएंगी कि आप किसी भी हालत में उसको भूलेंगे नहीं दोस्तों जभी भी आपको याद करना होगा आप अगेन वो तीन फिंगर्स को जोड़ेंगे आपको ये पटाक से याद आ जाएगा जो आपने याद किया था मेथ़ नमबर फोर दोस्तों ये दो पावर ऐसी होती हैं कि अगर आप अपने लाइफ में चूज करते हैं तो जो चाहते हैं आप वो पासकते हैं ये ऐसा पावर है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में हो, किसी भी समस्या में हो आप उससे बाहर आ सकते हैं आप उसको उभर कम कर सकते हैं आप स्ट्रॉंग हो सकते हैं आप किसी भी इस्तिते में हो अपने आपको समाल सकते हैं और वो दो चीजे हैं दोस्तों आपको अपने आपको रियलाइज दिलाना है आपको अपने आपको बोलना है कि मैं बहतर हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ मैं इन प्राब्लम्स से बाहर आ सकता हूँ मैंने इन प्राब्लम को बाहर आ रहा हूँ मेरे लाइफ में अच्छे चीज़े हो रही है दोस्तों ये आपको रिपीट करना है एक तो आपको बोलना है कि जब आप बोलें तो आपके कान में ये बात सुनाए लें और सेकंड चीज़ आपको ये फील करना है ये दो चीज़ें आपको हमेशा याद रखना है दोस्तों ऐसे रिगुलर डेज में भी अगर आप ये दो टेकनीक आप सुबह दो भर में और साम को आप यूज करते हैं आप अपने लाइफ में हमेशा आप ये दो चीज़े याद करते हैं जो चीज़ें आप बोलते रहते हैं आप फील करते रहते हैं तो बिलीफ किज़े आप हमेशा confidence रहेंगे हमेशा आप positive रहेंगे अगर आपके लाइफ में कोई problems भी हैं तो वो भी automatically चले जाएंगे मेथर नमबर 5 Mind control over sickness दोस्तों अगर आप sick हैं अगर आप कुछ ऐसे बिमारी से आप जोज रहे हैं कुछ भी बिमारी हो सकती हैं तो अगर आप उससे over come करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ा जो power tools है वो हमारा mind है दोस्तों दवाई के बाद हमारा जो mind है कोई भी दवाई तभी भी काम करता है जब हम अपने मैंड को या हम अपने मैंड को वो चीज़ों को बोलते हैं कि हम ठीक हो रहे हैं तो अगर आप ये टेक्निका आप अपने life में यूज करना चाहते हैं तो आप किसी भी बिमारी से बाहरा सकते हैं आप को बस ने आप को ये यकीन दिलाना है कि मैं ठीक हो रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ मैं कल से आज बहतर हूँ मेरा blood flow normal हो रहा है मेरा BP normal हो रहा है मेरा sugar control हो रहा है मैं बहतर हो रहा हूँ जैसे आप अपने mind को ये बोलते हैं दोस्तों आपकी subconscious mind को ये बात पता चलता है और वो आपकी internal जो mechanism है आपकी body की उसको strong करने में लग जाता है वो message सारे sales को देता है आपकी body की कि आप ठीक हो रहे हैं तो एक ऐसा hormone release होता है जो सारे body को, सारे sales को सबको ये information जाती है कि आप ठीक हो रहे होते हैं और सारे sales ठीक करते हैं दोस्तों ऐसा बहुत बार research हुआ है बहुत बार doctors ने ऐसे सलाह दिया है patients को कि वो positive रहे हैं वो अपने आप को बोलें कि वो ठीक हो रहे हैं और ऐसे करने से उनको बहुत फायदा हुआ है तो दोस्तों ये technique हम लोग sickness पे भी यूज़ कर सकते हैं ये silver mind control method जो है वो अगर आप use करें ये technique आप use करें तो आप पाएंगे कि अगर आप किसी बिमारी से aggressive हैं आप ठीक हो जाएंगे normal बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे और भारी गंभीर बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे दोस्तों एक ऐसा research किया गया है कि एक पार एक ही type के जो patients है उनको दो group में रखा गया दोनों को एक को तो medicines दे गई और दोसरे को normal vitamins की गोलियां दे गई दोनों को ये किन दिलाया गया कि आप ठीक हो रहे हैं और दोनों में से पता चला कि दोनों ठीक हो गए दोस्तों जब ये डॉक्टर से पुछा गया कि दूसरों को तो medicine दे गया ये तो ठीक है कि medicine ने उन पे अस्तर किया और वो ठीक हो गए बट जो दूसरा group था उनमें तो आपने तो आपने सिर्फ vitamins की गोलियां थी वो कैसे ठीक हो गए तो doctors ने बोला कि उनको दिमाग में ये पता था कि उनकी जो medicine है वो उनकी बिमारी के लिए है और वो अपने आपको हमेशा बोलते रहते थे कि मैं ठीक हो रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ और उनका mind उनका mind का power है वो उनकी body की सारी बिमारियों को उनको heal कर दिया तो दोस्तों हमारे बोड़ी के अंदर illness power होती है उसको सिर्फ हमें जगाना है कुछ भी हमारे दिमाग में है तो उसको हमें message सिर्फ पहुँचाना है हमारे जो पुदरत ने बनाया है हमारे बोड़ी को वो full complete बनाया है कुछ भी बाहर की चीज़ने की जरुवत नहीं है इसको अगर आप किसी भी बिमारे से जोज रहे है तो उसमें हमारे अंदर ही डॉक्टर है हमारे अंदर healing power है बस उसको जगाना है आपको आपको यह अहसास दिलाना है आपको उसको message देना है कि आप ठीक हो रहे हैं आप बेहतर हो रहे हैं method number six dream control दोस्तों अगर आप सपने देखते हैं अगर आप चाहते हैं कि सपने को आप सही use कर सकें तो यह technique एक दिया गया है जो आप जरूर आजमाए इस technique में बताया गया है कि जब भी आप सोएं आप paper pencil लेके अपने पास सोएं अगर आपके life में कोई problem है तो आप सोने से पहले अपने आपको बोलें कि मेरे life में यह problem है इसको मैं solve करना चाहता हूँ मेरे आज रात यह सपना आएगा जिसमें मेरा यह problem solve हो जाएगा यह आप तब बोलें जब आप सोने के एकदम कागार पे हों आप आधा sleeping mood में हों और आधा आप जागने के स्थिति में हों तब आप यह बोलेंगे तो आपके subconscious mind के पास यह message जाएगा और फिर वो उस पे काम करेगा और दोस्तों आप believe किजिए आपको ऐसे सपने आएंगे जिसमें आपको यह problem solve होता हुआ दिखेगा और जब आपको वो सपने आए जब भी आप जगें आप उस सपने को लिख लें जिससे आप समझ जाए दोस्तों जब भी कुछ भी ऐसा आपका problems का answer आपके सपने में आए तो आप उसको जरूर follow करें because वो आपकी आत्मा होती है वो आपकी आत्मा आपको correct बताती है कि exactly आप क्या कर सकते हैं उस problem को solve करने के लिए दोस्तों आजा करता हूँ कि ये 6 टेकनिक आप जरूर यूज़ करेंगे अपने लाइफ में और सिल्वा माइन कंट्रोल मेथट से आप अपने लाइफ चेंज कर पाएंगे दोस्तों अगर इस बुक से कोई भी आपको फायदा होता है तो हमें कमेंट बुक में जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और सेर जरूर कीजेगा क्योंकि हो सकता है आपकी एक सेर से किसी के लाइफ बन जाए क्योंकि जरूर को लाईब की जरूर बाल सावक जर लाइब कीजे बन जरूर मिंए गें तो हमारे अजार का ये चास्थ शर मिंए